गुरुर् ब्रम्हा, गुरुर् विष्णुहु, गुरुदेवो महेश्वरह, गुरु साक्षात्परब्रम्ह, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। अज्ञानति मिरांधस्य, ज्ञानांजनशलाकया, चक्षुरुन्मीलितम्येन, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। श्री रामक्रिष्णह। यदा भक्तिही पक्वा भवति, तदा भावह जायते। भावह जायते चेत। साधकह सचिदानंदस्य विशये भाव इत्वा मूकह भवति। भावह पक्वह भवति चेत। महा भावह प्रेम जायते। पक्वाम्र अपक्वाम्र योहो यथा भेदहा वर्तते। तथा भाव महा भावयोहो भेदहा वर्तते। कदाचित नारदस्यस्तोत्रेन रीतहा रामह यदातं एकंवरं रुनीष्व इति उक्तवान तदा नारदहा हे राम तव जगन्मोहिनी मायया अहम्मोहितहान भवामी इवकुरू इति प्रार्थितवान तदा रामह तदस्तु किन्तु अन्यम कमपि वरं भुरुनीष्व इति अवदत्तु तदा नारदहा अवोचत्तु मह्यम अन्यह कोपि वरह मास्तु मह्यम केवलं भक्तिहि आवश्यकी इति एशा भक्तिही कथम संपादनीया आदव साधु संगह करनीयह सत्संगह भगवद्विशयक श्रद्धाम जनयति भगवद्विशयक श्रद्धा निष्ठाम जनयति यदा निष्ठा जायते तदा भगवद्विशयात गृते अन्यत किमपी श्रोतुम इच्छा न भवति केवलं भगवत् संबध्ध कार्यानि कर्तुम इच्छा भवति निष्ठायाह अनंतरं भक्तिहिजायते भक्तेहे अनंतरं भावह भवति तदनंतरं महा भावह प्रेम भवति तदनंतरं वस्तुलाभह भगवद्धर्षनं भवति केवलं इश्वर कोटिभिहि अवतारादिभिहि महा भावह प्रेम लभ्यते संसारिनाम भक्तानाम अवतार पुरुषानाम चे ज्ञानम संसारिनाम ज्ञानम भक्तानाम ज्ञानम अवतार पुरुषानाम ज्ञानम चे समानानी नभवंति सम्सारिनाम ज्ञानं लगुदीपह इव लगुदीपह केवलं गृहस्य अंतस्तन प्रदेशं प्रकाशयति तेन प्रकाशेन भोजनं गृहकृत्यं शरीर रक्षनं इत्यादीनि कर्तुं शक्यते तथा एव सम्सारी स्वस्य ज्ञानेन केवलं स्वस्य रक्षनं स्वस्य उध्धारह स्वस्य अपत्यानाम वर्धनं इत्यादीनि कर्तुं शक्नोति भक्तानाम ज्ञानं चंद्रस्य प्रकाशह इवभवति चंद्रस्य प्रकाशह गृहस्य अंतस्तनानी गृहात्बहिस्तनानी च सर्वानि अपि प्रकाशयती परंतु भृषम दूरस्थ वस्तूनिवा अतीव सूक्ष्म वस्तूनिवा तेनत् प्रकाशेन द्रस्टुं न शक्यते भगवद अवतारिनाम ज्ञानम सूर्य प्रकाशवत अंतस्तनानी बहिस्तनानी लगूनी ब्रुहंती सर्वानिक प्रकाशयती तस्य प्रकाशेन सर्वं द्रष्टुं शक्यते सम्सारिनहा मनहा पंकिल जलम इव परंतु तस्मिन शुद्धी करण वस्तु स्थाप्य तेचेत तत शुद्धं भवती विवेक वैराग्ये एव शुद्धी करण वस्तुनी झाल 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 झाल